अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। जी स्टूडेंट्स, punjab board ने 2024 के मॉडल पेपर्स जारी कर दिए हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग 9th class Chemistry का पेपर देखेंगे। सारा पेपर इसी पैटर्न के अकॉर्डिंग आएगा। जैसे कि पहले भी मैंने शेयर किया, 75% नॉलेज बेस और 25% एनालिटिकल बेस पेपर होगा आप लोगों का। तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि पेपर किस तरह से बनाया जाएगा और उसमें एनालिटिकल क्वेश्चन किस तरह से दिए जाएंगे। pairing scheme ऑलरेडी अपलोड है चैनल पे, जिसमें 75% नॉलेज बेस और 25 एनालिटिकल बेस होगा। तमाम चैप्टर्स की डिटेल से मैंने वीडियो अपलोड की हुई है, आपको चैनल पे मिल जाएगी। आइए अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जिस स्टूडेंट्स Chemistry का पेपर होगा हमारे पास टोटल 12 मार्क्स का और उसके अटैम्प्ट करने के लिए हमारे पास 15 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा। 12 एमसीक्यूज़ ही होंगे और 12 मार्क्स के ही बन जाएंगे, एक नंबर का होगा। एमसीक्यूज़ आप लोगों के सामने स्क्रीन पे शो हो रहे होंगे। सेम इसी पैटर्न को फॉलो करके जो है आप लोग का पेपर बनाया जाएगा। pairing scheme भी मौजूद है, उसमें से भी आपको आइडिया हो जाएगा कौन से चैप्टर में से कितने एमसीक्यूज़ आने हैं। paper pattern यही रहेगा, ये चेंज नहीं होगा। इसी के अकॉर्डिंग ही आप लोग का पेपर बनेगा, बेशक आप पंजाब या किसी भी बोर्ड से ताल्लुक़ रखते हैं। उसके बाद मेन चीज़ है हमारे पास सब्जेक्टिव पार्ट, उसको देख लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास जो पेपर होगा सब्जेक्टिव पार्ट का वो 48 मार्क्स का होगा, टाइम होगा 1 घंटा 45 मिनट का। क्वेश्चन नंबर 2 है तो हमारे पास सबसे पहले उसमें से हम लोगों ने 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। एक क्वेश्चन 2 नंबर का होगा, 5 करने हैं तो 10 नंबर के बन जाएंगे। अब इसमें से क्वेश्चन किस तरह से बनाए गए हैं वो आप लोगों ने नोट करने हैं और उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों ने एनालिटिकल बेस्ड क्वेश्चंस की तैयारी करनी है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 भी इसी तरीके से है, 5 क्वेश्चंस करने होंगे, हर क्वेश्चन 2 नंबर का होगा, बाकी जो है 10 नंबर का बन जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर 3 भी। क्वेश्चन नंबर 4 है, उसमें से भी आप लोगों ने 5 क्वेश्चन ही अटैम्प्ट करने होंगे, टोटल 10 नंबर का ये क्वेश्चन भी बन जाएगा। अब क्वेश्चन किस तरह से दिए गए हैं ये आप लोगों ने चीज़ देखनी है और इसको अपने माइंड में रख के पेपर को सॉल्व करना है ताकि आप लोग जो है एनुअल पेपर आप अच्छे से अटैम्प्ट कर सके। एक बार इस पेपर को लास्ट में सॉल्व कर लीजिएगा। उसके बाद हिस्सा दो है जी सेक्शन नंबर 2 यानी कि लॉन्ग क्वेश्चंस का, उसमें हमारे पास 3 क्वेश्चंस गिवन होंगे, क्वेश्चन नंबर 5, 6 और 7। एक क्वेश्चन हमारे पास अलिफ और बे दोनों मिला के 9 नंबर के होंगे, 2 अटैम्प्ट करने हैं तो 18 नंबर के बन जाएंगे। जो आप लोगों के पास पहला होगा पार्ट अलिफ पार्ट यानी कि वो 5 नंबर का है, बे पार्ट आपका 4 नंबर का है। इसी तरीके से बाकी तमाम क्वेश्चंस का भी इसी से है जी। अगर आपने अब करना है फॉर एग्जांपल क्वेश्चन नंबर 5 और 6 अटेम्प्ट करना चाह रहे हैं तो आपको 4 पार्ट्स करने पड़ेंगे, फिर आपके 18 मार्क्स का पेपर कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि दोनों पार्ट्स आपको करने पड़ेंगे। लेकिन अगर आप लोग सिर्फ अलिफ पार्ट करते हैं, दूसरे क्वेश्चन का बे पार्ट कर लेते हैं तो आपको 5 नंबर ऊपर वाले के मिल जाएंगे, 4 नंबर नीचे वाले के मिल जाएंगे और आपने 2 पार्ट अटैम्प्ट ही नहीं किए होंगे तो वो आपको नंबर नहीं मिलेंगे। तो आप लोगों ने हर क्वेश्चन का अलिफ और बे पार्ट के देख के ही करना है। बाकी मज़ीद इसके इंपॉर्टेंट लॉन्ग और इंपॉर्टेंट शॉर्ट ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, आपको चैनल पे मिल जाएंगे। मज़ीद कोई भी क्वेश्चन आप लोग कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हैं। All the best students for your exams. अल्लाह हाफिज़।